कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। हम क्या कर रहे हैं, परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। परीक्षाओं की तैयारी के इस सिलसिले में हम क्या देखते हैं कि अब आज वो दिन आ गया है जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतज़ार था। आज हम जा रहे हैं परीक्षा दिलाने की आखिरी घड़ी में। तो यहाँ पर जो है हम बहुत सारे महत्वपूर्ण बातों को देख लेते हैं, न सिर्फ भौतिकी बल्कि हर एक विषय का जो परीक्षा जब आप लिख रहे होंगे तो इन बातों का ध्यान जरूर रखें। क्या क्या है, चलिए आइए देखते हैं। हमको देखना है, यहाँ देखिए छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर, और ये सबसे पहला पेज है जहाँ पर आपसे जो है कुछ कुछ जानकारियाँ ली गई हैं। क्या आपके पास में कौन सा सेट है, ये आपकी उत्तर पुस्तिका है भाई, आपको अपना सेट लिखना पड़ेगा। फिर यहाँ देखिए कि जो है परीक्षा यहाँ पर जो है आपको जो है वो सील लगा के देंगे, वो बताएंगे कि आप जो है किस स्कूल में जो है परीक्षा दिला के गए हैं। अब इसके बाद में 201 जो है ये विषय कोड है आपका। 201 विषय कोड के बाद भौतिक विज्ञान विषय का नाम आपने लिखा, फिर जो है आप दिनांक लिखेंगे और उसके बाद में अपना माध्यम लिखेंगे। फिर यहाँ देखिए कि आपको रोल नंबर भरने के लिए इस प्रकार से डिब्बे दिए गए हैं, इसका ख्याल रखें। आप जो है पहले अपने मन मस्तिष्क को सभी तरीके से जो है शांत हो जाएं, एकाग्र हो जाएं और यहाँ गलती ना करें। तो ये सारी चीज़ें लिख लेने के बाद में अब आप क्या करेंगे, इस बात पर ध्यान दें कि आपका जो जो भी व्यक्ति जो है जो आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं उनके सामने जो है ये समस्या है। वो क्या है कि सारे प्रश्नों के जो है अंक जो है उनको पहले पेज में यहाँ पर इस प्रकार से लिखने पड़ते हैं। इसका मतलब ये है कि उनको ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो है पहले प्रश्न से लेके पांचवें प्रश्न तक आपको एक अंक देने हैं, दूसरे प्रश्न छठवें प्रश्न से लेके दसवें तक आपको दो अंक देने हैं, या फिर जो है अब जो है यहाँ पर सबके सब जो है जो प्रश्न आ रहे हैं उनमें तीन अंक आपको दिए जाने हैं। यदि जो है आप एक ही प्रकार के अंकों वाले सारे उत्तर एक साथ लिखेंगे तो उनको जो है इसके क्रम में कोई भी बदलाव हो जाए उससे फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब उनको पता रहेगा तो उनको आपकी कॉपी चेक करने में बहुत ही सहूलियत होने वाली है। इसलिए आपकी जिम्मेदारी है कि इस सहूलियत का ध्यान जरूर रखें। इसके बाद में जब जो है आपको सारे अंक यहाँ दे दिए जाएंगे तो उन अंकों को योग करके जो है यहाँ पर जितने भी अंक आपको दिए, जैसे यहाँ पर पैंसठ दिए जा रहे हैं तो यहाँ पर पैंसठ पर गोला लगाया गया है और इस प्रकार से जो है आपकी उत्तर पुस्तिका वो उसमें जो है ना अंकों का जो है डिस्ट्रीब्यूशन होता है। ये है आपका जो है दिशा निर्देश। इन सारे निर्देशों को आप बहुत ही ध्यान से पढ़ें। कुल मिला के पृष्ठों की संख्या कितनी है, हल करते समय प्रश्न क्रमांक अंकित करके उत्तर लिखें, ये सारी बातों का ध्यान आपको बिल्कुल इसको एक बार जरूर पढ़ें, अपने आप को रिलैक्स करते हुए आगे बढ़ें। इसके बाद में जो है देखिए यहाँ पर जो है सारे दिशा निर्देश लिखे हुए हैं।
अब देखिए आपकी उत्तर पुस्तिका में यहाँ पर छेद होकर के यहाँ पर जो है जिस साल की उत्तर पुस्तिका है वो लिखा गया है। उत्तर क्रमांक लिखने से पहले आपने बहुत अच्छे तरीके से अपना खंड बताया। खंड बताने के बाद में सारे के सारे प्रश्नों को जो इस खंड से हैं उनको एक साथ लिखने का प्रयास किया। रफ कार्य करने के लिए आपने यहीं पर लाइन खींची और अपने रफ कार्य को किया ताकि यहाँ कोई उत्तर लिखने के समय में गलती हो जाए तो आप रफ कार्य जो यहाँ पर लिखे हुए हैं उससे जो है आपका चेकर जो है आपको नंबर देने का प्रयास कर सके। और इस प्रकार से रफ कार्य, प्रश्नों का क्रम, रेखा चित्र एवं नामांकन, इन सारे विषयों पर हम लोगों ने बातें की। रेखा चित्र जब आप बनाएं तो कोशिश करें कि वो स्पष्ट हो, साफ हो, उसमें नामांकन अच्छे से हो और एक ही दिशा में हो। सूत्र लिखने के समय जब भी आप सूत्र लिखें तो सूत्र लिखने के बाद में उसमें जो है इस तरीके से जो है डब्बा बना दें ताकि जो है वो आसानी से नज़र आ जाए। और जब फाइनल आप, आप उत्तर देते हैं तो उस समय भी जो है आप उसके आसपास डब्बा बना दें। तो ये सारे जो है बहुत ही सामान्य बातें थी, लेकिन आपसे करनी ज़रूरी थी। हम जो है फाइनली अपने एग्ज़ाम के लिए तैयार हो चुके हैं। आप सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका सभी का जो है परीक्षाएं बहुत अच्छी हों और आप हमसे ज़रूर संपर्क करके बताएं कि आपकी परीक्षाओं में आपका अनुभव कैसा रहा। मिलेंगे हम आगे भी, तब तक के लिए धन्यवाद।